Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Edmund Spenser की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Like As A Huntsman. इसे Sonnet 67 के नाम से भी जाना जाता है। ये पोएम उनकी कलेक्शन Amoretti, जो कि एक sonnet-cycle है, उसमें लिखी गई थी। फ्रेंड्स, Amoretti में वो अपनी वाइफ एलिजाबेथ बॉयल को पाने और उनसे शादी करने की जो जर्नी है उसे बताते हैं। तो ये पोएम भी उसी Amoretti का एक हिस्सा है। ये पोएम सिक्सटीन सेंचुरी के पास लिखी गई थी। साथ ही ये एक 14 लाइन सोनेट है जो कि 3 क्वाट्रेन्स और एक कपलेट में बांटी गई है। फ्रेंड्स, इस पोएम की राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E F E F G G. ये पोएम फर्स्ट पर्सन में लिखी गई है। इसकी थीम है लव, सेल्फ रियलाइजेशन और पेशेंस। इस पोएम में पोएट खुद को एक शिकारी यानी एक हंट्समैन की तरह देखता है जो एक डियर को फंसाने की कोशिश कर रहा है, उसे जाल में ट्रैप करना चाहता है। ये डियर और कोई नहीं उसकी बिलवेड है जिसे वो पाना चाहता है, मगर उसकी बिलवेड उससे दूर भागती है, उसके पास नहीं आती है। लेकिन जब वो इस कोशिश को छोड़ देता है, थक कर हार जाता है, तो उसकी बिलवेड उसके पास लौट आती है। फ्रेंड्स, Edmund Spenser एक इंग्लिश पोएट थे जिनका जन्म 1552-53 के बीच हुआ था और उनकी डेथ हुई थी 13 जनवरी 1599 में। वो मॉडर्न इंग्लिश वर्स के ग्रोथ में एक बहुत ही अहम रोल निभाते हैं और वो अपनी epic poem the Faerie Queene के लिए भी बहुत फेमस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Like as a huntsman after weary chase, यानी एक शिकारी की तरह जो अपने शिकार को पकड़ने की कोशिश कर रहा है और उससे थक गया है। Seeing the game from him escaped away, और ये देखकर कि उसका शिकार उससे बचकर भाग निकला है। गेम का मतलब होता है शिकार, वो एनिमल जिसे शिकारी पकड़ने की कोशिश कर रहा है। Sits down to rest him in some shady place, वो किसी छायादार जगह में बैठ जाता है आराम करने के लिए। With panting hounds beguiled of their prey, और उसके साथ उसके हाउंड्स यानी उसके शिकारी कुत्ते हैं जिन्होंने अपने शिकार को खो दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पोएट का शिकार और कोई नहीं उसकी बिलवेड है जिसे वो अपने जाल में फंसाने की कोशिश करता है, मगर वो उससे बच निकलती है और पोएट अब थक कर हार कर बैठ गया है। उसके साथ बस उसके हाउंड्स हैं जो कि कुछ और नहीं उसके डिज़ायर्स और स्ट्रैटेजीज़ हैं जो उसे इस काम को करने में हेल्प कर रहे थे।
So after long pursuit and vain essay, तो इस लंबी और बेकार कोशिश के बाद अपनी बिलवेड को फंसाने की, when I all weary had the chase forsook, जब मैं पूरी तरह थक चुका था और मैंने शिकार छोड़ दिया था, यानी मैंने हार मान ली थी। The gentle deer returned the self same way, तो वो शांत और सुंदर हिरन खुद ही मेरे पास लौट कर आ गया। Thinking to quench her thirst at the next brook, ये सोचकर कि वो अगली झील पर, अगली ब्रूक पर अपनी प्यास बुझाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ ये डियर पोएट की बिलवेड है जो ये जान चुकी है कि अब पोएट उसका शिकार नहीं करेंगे, उसे नहीं फंसाएंगे, इसलिए उसका डर खत्म हो गया है और वो पोएट के पास से गुजरती है। चूँकि उसे भी प्यार की ज़रूरत है, उसे भी एक प्यास है, तो वो अपनी प्यास को बुझाने के लिए एक दूसरे लवर को ढूंढने के लिए भी तैयार है। There she beholding me with milder look, यानी वहाँ से वो मुझे देख रही थी एक शांत नज़र से, यानी अब उसकी नज़रों में वो डर नहीं था जो पहले मुझे दिखाई दे रहा था। Sought not to fly but fearless still did bide, और वो भागने का नहीं सोच रही थी, बल्कि बिना डरे वहाँ पर अभी भी खड़ी थी, मुझे देख रही थी। Till I in hand her yet half trembling took, जब तक मैंने उसका आधा कांपता हुआ हाथ अपने हाथों में नहीं ले लिया। And with her own goodwill her firmly tied, और ख़ुद उसकी अपनी मर्ज़ी से उसे कस कर बांध दिया। यानी जब तक पोइट अपनी बिलवेड को पकड़कर उसे बांधना चाहता था, उसे अपने जाल में फंसाना चाहता था, तब तक वो उससे डर कर दूर भागती रही। मगर जैसे ही उसने पोइट को रुकते देखा और ये देखा कि अब पोइट उसे फंसाना नहीं चाहता है, उसका डर भी खत्म हो गया और वो खुद ही पोइट के पास वापस आ गई। फ्रेंड्स, यहाँ पर इसके दो रीजंस हैं। एक तो ये कि उसका डर खत्म हो गया और दूसरा ये कि पोइट की जो बिलवेड है उसे भी खुद प्यार चाहिए, वो भी प्यार पाना चाहती है और पोइट के साथ रहना चाहती है। Strange thing me seemed to see a beast so wild, यानी ये मेरे लिए एक अजीब चीज़ थी ये देखना कि एक बीस्ट, एक जानवर जो कि इतना वाइल्ड था, इतना जंगली था, so goodly won with her own will beguiled, उसे इतनी अच्छाई से जीत लिया गया, वो भी उसकी अपनी मर्ज़ी से। यानी पोएट को ये अजीब लग रहा है कि उसकी बिलवेड जो किसी के कंट्रोल में नहीं रहती थी, किसी भी लवर पर ध्यान नहीं देती थी, वो खुद उसके पास अपनी मर्ज़ी से आ गई है। उसे ऐसा लग रहा है मानो उसने किसी जंगली जानवर को टेम कर लिया है, उसे पालतू बना लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है।
इस पोएम के थ्रू पोइट हमें यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपको अपना प्यार पाना है तो आप उसे फोर्स नहीं कर सकते हैं, उसे बांध नहीं सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका प्यार आपसे दूर भागेगा, आप उसे कभी पा नहीं सकेंगे। मगर अगर आप उसे खुले मन से उसकी मर्ज़ी से काम करने देते हैं तो अगर वो आपसे प्यार करती है तो आपके पास लौट कर ज़रूर आएगी। तो फ्रेंड्स, ये थी Edmund Spenser की sonnet 67 Like As A Huntsman.